नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। साल का पहला सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है। तो ये सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा।
है। ज्योतिष में ग्रहण को अत्यंत महत्वपूर्ण माना जाता है। इस दिन पूजा पाठ के साथ तांत्रिक क्रियाएँ भी की जाती है। वैसे तो इस बार का ग्रहण बहुत खास है और ग्रहण काल के दौरान भोजन बनाना और भोजन खाना दोनों ही से बचा जाता है। प्रेग्नेंट महिलाएँ हैं, वो संभल के रहेंगी और ग्रहण के वक्त बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो उनको नहीं करना है, उनको परहेज करना है। तो ग्रहण काल की एक बात मत भूलिए कि ग्रहण काल में घर से बाहर मत निकलिए और इसके अलावे ग्रहण को भी मत देखिए। कहते हैं सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण के समय सूर्य और चंद्र तकलीफ में होते हैं, इसीलिए ग्रहण के समय उन्हें देखने से बचना चाहिए। साथ ही ग्रहण के समय दांतों में ब्रश करना, तेल लगाना, ताला चाबी खोलना, तिनके तोड़ना, सिलाई करना, कैंची, चाकू, छुरी यूज़ करना जैसी चीज़ें बिल्कुल भी ना करें, खासकर जो प्रेग्नेंट महिलाएँ हैं उनके लिए। ग्रहण काल में मालिश करना, उपटन लगाना, ऐसे भी चीज़ों से बचना है। और साथ ही आप ग्रहण के समय वैसे जैसे बहुत सारे लोगों को दवाई समय समय पर लेना पड़ता है, कुछ खाना पड़ता है, तो ऐसे में आप खाइए पर नॉन वेज बिल्कुल मत खाइएगा। और साथ ही इस समय टेंशन में ज़्यादा मत रहिएगा। पारंपरिक मान्यताओं के अनुसार जो लोग नॉन वेज नहीं खाते हैं उनके जीवन में इस समय खासकर ग्रहण के वक्त जो नहीं खाते हैं, टेंशन उनके जीवन से भी कम होता है और धीरे धीरे उनके जो सकारात्मक ऊर्जा है वो बढ़ती है। देखिए, ग्रहण के समय सात तरह के खास उपाय किए जाते हैं। अगर राहु केतु आपकी कुंडली में दूषित है, आपके जीवन में परेशानी है, तो आप जूते का दान कर सकते हैं और ये जूता किसी गरीब या ज़रूरतमंद को ही कीजिएगा। जूता काला या ब्राउन कलर का होगा। अब दूसरा उपाय, अगर पितृ दोष है आपकी कुंडली में, अब पितृ दोष के लक्षण क्या हैं आप उससे भी जान सकते हैं। जैसे कि वंश वृद्धि नहीं होना, यानी संतान की प्राप्ति में रुकावट होना, नौकरी रोजगार नहीं चलना, आप जहाँ से चले हैं वहीं पर हैं, तरक्की नहीं कर पा रहे हैं, ये भी पितृदोष के लक्षण हैं। तो ग्रहण के दिन आप वैसे तो इस दिन सुबह में भी आप कर सकते हैं, जल में एक चुटकी काला तिल डालकर भगवान सूर्य को अर्पित करें। और दूसरी चीज़, ग्रहण समाप्त होने के बाद काले कपड़े में थोड़ा सा काला तिल, काली उड़द और एक सिक्का रखकर आप किसी को दान कर दें या पीपल के नीचे रख दें या फिर किसी मंदिर में रखें।
धन की मुश्किलों से दूर होने के लिए, यानी कि धन की परेशानी समाप्त करने के लिए ग्रहण के समय एक छोटा सा प्रयोग किया जाता है। सबसे पहले तो आपको एक सिक्का लेना है, भगवान सूर्य के बारह नाम का जप करना है। सूर्याय नमः, भास्कराय नमः, रकवे नमः, मित्राय नमः, भानवे नमः, आर्काय नमः, खगय नमः, पुष्णे नमः, मारीचाय नमः, आदित्याय नमः, सावित्रे नमः, हिरण्यगर्भाय नमः। तो ये मंत्र आप जप कीजिए और उसके बाद एक लाल कपड़े पर एक सिक्का रखकर बांध कर अपनी तिजोरी में रख लें। माँ लक्ष्मी के चरणों में रखने के बाद तो धन की समस्या दूर हो जाती है। तो भगवान सूर्य के मंत्र का आपको जप करके ये उपाय कर लेना है, मुश्किलें समाप्त होंगी। धन के लिए एक और उपाय किया जाता है, क्या करेंगे? देखिए, ग्रहण काल में सात गोमती चक्र, याद रखिए, सात गोमती चक्र आपको लेना है और साथ ही आप एक सिक्का एक लाल कपड़े पर रख कर सब कुछ आप श्री सुक्तम का पाठ करें और फिर धन के स्थान पर रख दें। इससे भी बरकत होने लगती है, धन की समस्या दूर हो जाती है। दोनों में से कोई भी उपाय कर लें, आप चाहें तो दोनों ही उपाय कर सकते हैं। धन की मुश्किलों से बाहर निकलने में ये आपको मदद करेगा। तो ग्रहण के दौरान आप मंत्र जप खूब कर सकते हैं, टोने टोटके कर सकते हैं। अपने सुविधा के लिए करें, अपने भलाई के लिए करें, दूसरों के बुराई के लिए मत कीजिएगा। तो चलिए एक और छोटा सा प्रयोग। कभी-कभी क्या होता है, तो ये जो गोमती चक्र है आप पहले से लाकर रख लीजिए। अगर आपके घर में पहले से है गोमती चक्र तो उसको भी आप गंगा जल से शुद्ध करके यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कभी-कभी क्या होता है, निगेटिव एनर्जी बहुत परेशान करती है, बीमारियां पीछा ही नहीं छोड़ती, जीवन में मुश्किलें ही मुश्किलें हैं। आप चाहते हैं कि तमाम मुश्किलों से आप बाहर निकलें, तमाम परेशानियों से आप बाहर निकलें, पर निकल नहीं पाते। तब एक छोटा सा काम करें। क्या करेंगे? आपके घर में जो व्यक्ति पीड़ित है, मानसिक टेंशन से गुजर रहे हैं, या फिर जो लोग आपके घर में बीमार हैं, उनके सिराहने, जैसे कि अमावस्या तिथि ग्रहण के वक्त ही उनके बेड के पास रख दीजिएगा, उस बीच आप रख दीजिए। ग्रहण समाप्त होने के बाद इस नींबू को उठाइए। अब इस नींबू को उठाकर उसके दो पीस काटिए, दो टुकड़े में। घर से बाहर निकलकर दाहिने हाथ का टुकड़ा बाएं तरफ फेंक दें और बाएं हाथ का टुकड़ा दाहिने तरफ फेंक दें और बिना पीछे मुड़े घर आ जाएं। स्वास्थ्य में क्विक आपको लगेगा जैसे हाँ अब उनका स्वास्थ्य अच्छा हो गया, तुरंत आपको इसका फर्क महसूस होगा। तो बीमारियों से मुक्ति के लिए, टेंशन मुक्ति के लिए, जीवन के कष्टों से मुक्ति के लिए ये प्रयोग अमोघ है।
अब बहुत सारे बच्चे बच्चियों का, लड़के लड़कियों का शादी नहीं हो पा रहा है। गया क्या करेंगे कि शीघ्र विवाह हो जाए? एक छोटा सा प्रयोग कीजिएगा। जिन लड़के लड़कियों का शादी नहीं हो पा रहा है, ग्रहण के एक दिन पहले केले के पेड़ के पास जाइए, हाथ जोड़कर केले के वृक्ष से प्रार्थना कीजिए कि आपका जड़ हम लेकर जाएंगे। और फिर ग्रहण शुरू होने के पहले आप एक लोटा जल लेकर फिर से केले के पेड़ के पास जाएं और एक सुपारी, एक सिक्का लेकर जाएं। अब केले के पेड़ को प्रणाम करें, वहाँ पर जल अर्पित कर दें, सिक्का और सुपारी भी वहाँ पर रख दीजिएगा और देवी देवताओं, अपने कुल देवी देवताओं का स्मरण कीजिए, अपना परिचय दीजिए, आप कौन हैं, आप किसके संतान हैं। फिर आप केले की जड़ थोड़ा सा लाकर अपने घर में गाय के कच्चे दूध गंगा जल से शुद्ध करें और उसके बाद हल्दी में लपेट कर एक पीले कपड़े में बांध कर ताबीज के तरह धारण करें। धारण गले में या फिर बाह में कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप देखिएगा शीघ्र विवाह के योग बन जाते हैं। ये उपाय लड़का और लड़की दोनों ही करेगा। ग्रहण के दिन नमक का विशेष प्रयोग भी किया जाता है। अगर आपके पास साफ नमक ना हो तो आप फिटकरी भी यूज कर सकते हैं। दोनों में से कोई भी एक चीज़ लेकर यूज करें। क्या करेंगे? देखिए, ग्रहण के समय नकारात्मक ऊर्जाएं चरम पे होती हैं, इसीलिए इस समय आपके घर परिवार पर, आपके ऊपर, आपके घर के लोगों पर, यहाँ तक कि आपके दिमाग पर भी इसका असर पड़ता है। तो ग्रहण के वक्त आप पहले ही, ग्रहण से पहले एक छोटा सा प्रयोग कीजिएगा। नमक किसी कांच की कटोरी में लेकर अपने डाइनिंग एरिया में रख दें, कहीं भी, और जब ग्रहण समाप्त हो जाए आप देखिएगा नमक हल्का पानी पानी हो जाएगा। इस नमक को कहीं ड्रेन में डाल दीजिएगा या फ्लश कर दें या फिर बेसिन में डाल दें। तो इस तरह से आप इन नकारात्मक ऊर्जाओं से बचेंगे। और एक छोटा सा प्रयोग और कीजिएगा, एक कांच के गिलास में पानी ले लें, उसमें एक चम्मच नमक डाल दें। अब इसको अपने घर के दक्षिण पश्चिम कोने में रख दीजिए और संभव हो तो हल्का सा लाल रंग का नेल पॉलिश या कोई कलर है आपके पास तो ग्लास में लगा दीजिएगा। अब इसको यूं ही रहने दें और ग्रहण समाप्त होने के बाद इसको भी आपको फेंक देना है, कहीं ड्रेन में या फिर फ्लश कर देना है। आप देखिएगा घर परिवार में खुशियाँ आएंगी। और जो दक्षिण पश्चिम कोने में पानी आपने ग्लास में रखा है, इसका प्रयोग आप दोबारा से कर लीजिएगा। ग्रहण समाप्त होने के बाद जब आप फेंक कर चेंज करेंगे तब पानी में नमक डालकर एक महीने तक रहने दें, फिर चेंज करें। तो कर्ज एक ऐसी समस्या है जो जीवन के उन लम्हों को जीने नहीं देता जिसके आप हकदार हैं। क्या करेंगे? सूखा हुआ नारियल का तीन गोला ले आए, याद रखिए तीन, ग्रहण का वक्त है ना, तो आपको तीन लाना है गोला सूखा नारियल का।
मार्केट में आपको मिल जाएगा। अब आपको चाहिए होगा चीनी। अब नारियल का गोला में या तो छेद करें या फिर ऊपर से थोड़ा सा काट लें। सभी नारियल के गोले में चीनी भर दें, शक्कर जिसको कहते हैं। उसके बाद ऊपर से जो काट के हटाया है वहाँ पे लगा दें। अब किसी भी निर्जन स्थान पर जाकर मिट्टी में, थोड़ा सा मिट्टी में गड्ढा कर लें और उन नारियल को रख कर हल्का सा मिट्टी दबा दें, डाल दें, जैसे कि चींटी वगैरह खाए। जैसे जैसे चींटियाँ सारा का सारा चीनी और नारियल खा लेगी, वैसे ही आपका जीवन में जो कर्ज की समस्या है, जो परेशानी है, जो धन की मुश्किलें हैं, वो समाप्त हो जाएगी और धन आने के रास्ते मिलने लगेंगे। हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव। धन्यवाद।